हेलो एंड वेलकम टू करिंट अफेर्स टीवी यह वीडियो सामानने घ्यान के क्विस्चन्स और एंसर्स का पार्ट तीन है अंतिम प्रश्न आपके लिए है उसका उत्तर कमेंट जरूर करें लेट्स स्टार्ट प्रश्न नंबर 51 सन 1949 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभ एक राश्रवादी राजनीतिक दल है इस दल की स्थापना नेताजी सुभाश चंद्र बोस ने सन 1949 में की थी इस दल के महासचिव देवरत विश्वास है प्रश्न नंबर 53 जॉन सॉंडर्स की हत्या किसने की थी इसका उत्तर है भगत सिंग ने एक्स्प्लेनेशन भगत सिंग और उनके साथियों ने 17 दिसंबर 1928 को लाला लाजपत राय की मौत के बदले ब्रिटिश पुलिस के अफसर जॉन सॉंडर्स को गोली से उड़ा दिया था प्रश्न नंबर 53 भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी इसका उत्तर है सरोजिनी नाइडू एक्स्प्लेनेशन सरोजिनी नाइडू का जन्म भारत के हैदराबाद नगर में हुआ था अपनी लोकप्रियता और प्रतिभा के कारण 1925 में कानपूर में हुए कांग्रेस अधिवेशन की वे अध्यक्षा बनी और 1932 में भारत की प्रतिनिधी बनकर दक्षण अफ्रीका भी गई भारत की स्वतंत्रता प्राप्ती के बाद वे उत्तर प्रदेश की पहली राज्यपाल बनी प्रश्न नंबर 54 ब्रहमा समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई इस इस्प्लनेशन ब्रहमा समाज भारत का एक सामाजिक धार्मिक आंदोलन था इसका एक उद्देश भिन भिन धार्मिक आस्थाओं में बटी हुई जंता को एक जुट करना तथा समाज में फैली कुरीतियों को दूर करना था इसके प्रवर्तक राजा राम मोहन राय अपने स समय के विशिष्ट समाज सुधारक थे सन 1828 में ब्रह्मा समाज को राजा राम मोहन और द्वारकानाथ टैगोर ने स्थापित किया था प्रश्न नंबर पच्पन वेदों की ओर लोटों का नारा किसने दिया था इसका उत्तर है स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक्स्प्रनेशन स्वामी दयानंद सरस्वती ने सन 1875 में आरे समाज की स्थापना की थी वे संस्कृत और वेदों के प्रकान विद्वान थे दयानंद सरस्वती का असली नाम मूर्शंकर था प्रश्न नंबर चपन भारत का राश्रगीत किसने लिखा है इसका उत्तर है ब अंकिमचंदर चटरजी बंगाली के प्रख्यात उपन्यासकार, कवी, गद्यकार और पत्रकार थे भारत के राश्रिय गीत वंदे मात्रम उनकी ही रचना है प्रश्न नंबर 57 हमारा राश्रिय पंचांग कौन सा है इसका उत्तर है शक समवत एक्स्प्रनेशन समवत समय गर अंधम विक्रम समवत दूसरा शक समवत और तीसरा लोधी समवत शक समवत भारत का प्राचीन समवत है जो 78 इसवी से आरंभ होता है प्रश्न नंबर 58 रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी इसका उत्तर है हेंरी बैकेरल ने एक्स्प्लनेशन अंटोइन हेंरी बैकेरल एक फ्रांसीसी भौतिक शास्त्री नोबेल पुरुसकार विजेता और मेरी क्यूरी तथा पीरे क्यूरी के साथ रेडियो धर्मिता के अनवेश्क थे जिसके लिए तीनों को 1903 में भौतिकी में नोबेल पुरुसकार दिया गया प्रशन नंबर 69. मानव शरीर की किस ग्रंथी को मास्टर ग्रंथी कहा जाता है इसका उत्तर है पीयोश ग्रंथी को Explanation पीयोश ग्रंथी या पीयोशिका एक अंतहस रावी गरंथी है जिसका आकार एक मतर के दाने जैसा होता है और वजन शुने डौट 6 ग्राम होता है किया था इसका उत्तर है विलहेम रॉंटगन ने एक्स्प्लेनेशन विलहेम कॉन्राड रॉंटगन एक जर्मन मेकेनिकल इंजीनियर और भौतिक विज्ञानी थे जिन्होंने 8 नवंबर 1895 को एक सरे या रॉंटगन किर्णों के रूप में जानी जाने वाली तरंग देर्धे रेंज में विद्धित चुम्बकिये विकिरन का पता लगाया इसके लिए उन्हें सन 1901 में भौतिकी में पहला नोबेल पुर्शकार दिया प्रश्न नंबर 61 आरे समाज की स्थापना किसने की इसका उत्तर है स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक्स्प्लेनेशन आरे समाज एक हिंदू सुधार आंदोलन है जिसकी स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में बंबई में मतुरा के स्वामी विर्जानंद की प्रेर्णा से की थी प्रश्न नंबर 62 भारत की मुख्य भूमी का दक्षिंतम किनारा कौन सा है इसका उत्तर है कन्या कुमारी एक्स्प्लेनेशन कन्या कुमारी तमिलनाडू प्रांत की सुदूर दक्षिंतट पर बसा एक शहर है यह हिंद महा सागर बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर का सं प्रश्न नंबर 63 इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है इसका उत्तर है मधुमे के उपचार में एक्स्प्लेनेशन इंसुलिन एक ऐसा हॉर्मोन है जो आपके पैंक्रियाज या अग्नियाश्य नाम के अंग से उत्पन होता है यह ग्लूकोज को प्रश्न नंबर 64 कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है इसका उत्तर है विटामिन सी एक्स्प्लेनेशन विटामिन सी शरीर की मूल भूत रासाइनिक ख्रियाव में योगिकों का निर्मान और उन्हें सहीयोग करता है विटामिन सी एक एसकॉर्बि जैसे नीमबू, संतरा, अमरूद, मौसमी आदी में पाया जाता है प्रश्न नंबर 65 कागस का आविशकार किस देश में हुआ इसका उत्तर है चीन में कागस का आविशकारक चीन को माना जाता है कैलून, चीनी आविशकारक और हान राजवन्ष के एक अदालत के अधिकारी थे पारंपरिक रूप से उन्हें कागस के आविशकारक और पेपरमेकिंग प्रक्रिया के रूप में माना जाता है क्योंकि उन्होंने अपने आधुन रूप में कागस की उत्पत्ती की प्रश्न नंबर 66 सम्विधान सभा का स्थाई अध्यक्ष कौन था इसका उत्तर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एक्स्प्लनेशन भारत की सम्विधान सभा का चुनाव भारतिय सम्विधान की रचना के लिए किया गया था ब्रिटेन से स्वतंत्र होने के बाद सम्विधान सभा के सदसे ही प्रथम संसद के सदसे बने दॉक्तर राजेंद्र प्रसाद, भीमराव आमबेकर, सरदार वल्लब भाई पतेल, श्यामा प्रसाद मुखरजी, जवाहरलाल निरू, मौलाना अबुल कलाम आजाद आदी इस सभा के प्रमुक सदस्य थे इसका उत्तर है, आठ मई को, एक्स्प्लेनेशन, विश्वा रेड ग्रास दिवस प्रतिवर्ष आठ मई को मनाया जाता है यह दिवस Red Cross के संस्थापक और शांती के लिए पहले नोबल पुरुसकार विजेता जीन हेनरी ड्यूनेंट के जन्म दिन के उपलक्ष में मनाया जाता है प्रशन नंबर 68 अंतर राश्ट्रिय महिला दिवस किस तिथी को मनाया जाता है इसका उत्तर है आठ मार्च को Explanation अंतर राश्ट्रिय महिला दिवस हर वर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है विश्व के विभिन क्षेत्रों में महिलाओं के प्रतिसम्मान, प्रशंसा और प्यार प्रकट करते हुए इस दिन को महिलाओं के आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक उपलब्धियों के उपलक्ष में उत्सव के तोर पर मनाया जाता है सबसे पहला दिवस, न्यू यॉर्क शहर में 1909 में एक समाजवादी राजनीतिक कारिक्रम के रूप में आयोजित किया गया था 1917 में सोवियत संग ने इस दिन को एक राश्रिय अवकाश खोशित किया प्रशन नंबर 79, ओनम किस राज्य का प्रसिद्ध तियोहार है इसका उत्तर है केरल का, एक्स्प्लेनेशन ओनम केरल का एक प्रमुख तियोहार है ओनम का उत्सव सितंबर में राजा महाबली के स्वागत में प्रती वर्ष आयोजित किया जाता है जो दस दिनों तक चलता है प्रशन नंबर 70, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? इसका उत्तर है शुक्र ग्रह एक्स्प्लेनेशन शुक्र सूरे से दूसरा ग्रह है और प्रतेक 224.7 प्रत्वी दिनों में सूरे परिक्रमा करता है ग्रह का नामकरन प्रेम और सौंदरे की रोमन देवी पर हुआ है यदि सूरज और चांद के बाद प्रत्वी से कोई खगोलिय वस्तू सबसे चमकीली प्रतीत होती है तो वह है शुक्र ग्रह शुक्र उन सभी ग्रहों में है जिन्हें हम बिना किसी उपकरन की सहायता से देख सकते हैं प्रशन नंबर 71 संयुक्त राष्ट्र संग के पहले महासचिव कौन थे इसका उत्तर है ट्रीगवी ली एक्स्प्लेनेशन ट्रीगवी हल्बदन ली नौर्वीयन राजनीतिग्य मजदूर नेता सरकारी अधिकारी तथा लेखत थे एक फरवरी 1946 को वे संयुक्त राष्ट्र के पहले महासचिव बने और इस पद पर वे नवंबर 1952 तक रहे प्रशन नंबर 72 अंतर राष्ट्रिये न्यायाले कहां स्थित है इसका उत्तर है दहेग नीदरलेंड में एक्स्प्लेनेशन अंतर राष्ट्रिये न्यायाले संयुक्त राष्ट्र का प्रधान न्यायक अंग है और इस संग के पांच मुख्य अंगों में से एक है इसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र संग के घोशना पत्र के अंतर गत हुई है इसका उद्धाटन अधिवेशन 18 अप्रेल 1946 को हुआ था प्रशन नमबर 73 सन्युक्त राश्ट्र महास्भा में हिंदी में भाशन देने वाले भारतिये कौन थे इसका उत्तर है अटल बिहारी वाजपेई एक्स्प्लेनेशन अटल बिहारी वाजपेई भारत के तीन बार के प्रधान मंत्री थे वे हिंदी कवी पत्रकार वा एक प्रखर वक्ता थे वे भारतिये जनसंग के संस्थापकों में एक थे प्रशन नमबर 74 संयुक्त राष्ट्र संग का 193 वा सदस्य कौन सा देश बना था इसका उत्तर है डक्षन सूडान एक्स्प्लेनेशन डक्षन सूडान उत्तरपूर अफ्रीका में स्थित स्थलरुध देश है जुबा देश की वर्तमान राजधानी और सबसे बड़ा शहर भी है डक्षन सूडान को 9 जुलाई 2011 को जन्मत संग्रह के पश्चाच स्वतंत्रता प्राप्थ हुई यह विश्व का 196 वा स्वतंत्र देश संयुक्त राश्ट्र का 193 वा सदसे तथा अफ्रीका का 55 वा देश है प्रशन नंबर 75 आपके लिए इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दे संयुक्त राश्ट्र संग्सरक्षा परिशत की कितने देश सदसे होते हैं ओप्शन ए पांच देश ओप्शन बीह पंद्रह देश ओप्शन सी एक सौतिरानवे देश ओप्शन दी बीस देश थेंक यू वाव नाइस देश